सो हे गाइस, आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ मेरा one year baby का डेवलपमेंट एक्टिविटी, फूड चार्ट एंड पूरे दिन का जो वो क्या खाता है और क्या क्या करता है, पूरा रूटीन मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। उसकी स्पीच थेरेपी, खाने का आइडिया, थोड़े बहुत जितना भी मुझे पता है मैं वही आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले शुरू होता है उसके प्री ब्रेकफास्ट के साथ। वो सुबह करीब करीब आठ के आठ के आसपास उठ जाता है, साढ़े सात, साढ़े सात, आठ, कभी कभी नौ बज जाते हैं, तो आराम से हम सोने देते हैं। तो फिर वो उठता है। उठने के बाद प्री ब्रेकफास्ट मैं जो रेडी करती हूँ वो है थोड़ा सा पहले वार्म वाटर देती हूँ, ल्यूकवार्म वाटर, उसके बाद थोड़ा सा वार्म दूध, मिल्क, क्योंकि हमारे यहाँ पे ठंड का मौसम है तो दूध मेरा baby उतना इंटेक नहीं करता है, तो इसीलिए उसके साथ मैं बिस्किट या फिर मुरमुरा का जो पाउडर मैंने बना के रखा है, स्पेशली मैं शाम को यही देती हूँ ड्राई फ्रूट्स के पाउडर के साथ, क्योंकि हमारे यहाँ पे ठंड भी है और होल मिल्क मैंने उसे इंट्रोड्यूस तो करवा दिया है पर वो इंटेक नहीं करता, तो इसीलिए सिर्फ दूध पिलाने के लिए उसे बिस्किट उसमें डालना पड़ता है या फिर मुरमुरा डालना पड़ता है ड्राई फ्रूट के पाउडर के साथ। अगर मैं ये मिक्स करके देती हूँ तो वो आराम से खा लेता है, मतलब पी लेता है दूध। ज़्यादा नहीं देती हूँ, बस दो बिस्किट या फिर दो टू टू स्पून मुरमुरे का पाउडर। और उसके बाद ब्रेकफास्ट रेडी करती हूँ। थोड़ा बहुत वो खेल लेता है आराम से, इधर उधर मतलब घूम लेता है मेरे साथ, थोड़ा कडलिंग, हगिंग, ईटिंग ये सब हो जाता है, गाना वगैरह चल जा चलता है। baby को मैं अभी राइम्स वगैरह जो होते हैं, बाबा ब्लैक शिप या फिर ट्विंकल ट्विंकल, ये सारे राइम्स उसे मैं उसके साथ करती हूँ एंड उसे यही इंजॉय करवाती हूँ, तो उसे अच्छा भी लगता है। उसके साथ साथ मैं उसका ब्रेकफास्ट भी रेडी करती हूँ। तो ब्रेकफास्ट में आज मैं दे रही हूँ जैसे चीला, ओट्स का चीला, ओट्स का भी रोस्ट करके पाउडर बना के रखा है। उसके साथ साथ उसमें सूजी, बेसन, नमक, हल्दी के साथ भिगो के रखा था और थोड़े वेजिटेबल्स जो भी जिस दिन मेरे घर पे जो रहते हैं वो देती हूँ, जैसे ब्रोकोली, कैरेट, बीन्स हो गए, जितने ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं, पीस, पालक, ये सब देती हूँ। कभी कभी मैं उसको इस टाइम पे मतलब साढ़े दस से ग्यारह के करीब करीब उसे एक होल एग दे दिया, या फिर कभी-कभी हमारे साथ कोई रोटी सब्जी हो गई, रोटी सब्जी थोड़ी खा ली। तो ब्रेकफास्ट में मैं ट्राई करती हूँ थोड़ा <clears throat> varieties रखने का। और ये बॉटल एवरी डे स्टेरिलाइज्ड होता है। स्टेरिलाइज्ड होने के बाद उसे इसमें ही मैं सिपी कप में पानी पिलाती हूँ एंड वो पानी आराम से अकेले पी पाता है। तो यहाँ पे विंटर है तो यहाँ पे केटल में हर टाइम मेरे पास गर्म पानी रहता ही है। मिक्स करके हम बड़े भी लेते हैं एंड baby को भी गुनगुना पानी और पूरा दिन देते हैं। और baby मेरे साथ थोड़ा बहुत काम कर लेता है, जैसे बेडशीट को एक साइड रखना, उसके खिलौने एक एक जगह पे रखना एंड ऑल्सो एक बैग मैंने किया हुआ है उसमें रखना। और कपड़े मैं जब भी फोल्ड करने आती हूँ वो उसको एक कपड़ा देना ही पड़ता है मुझे देकर। वो देखिए बाल्टी वहाँ पे रख दी है, वो कपड़े को लेकर वो कभी सुखाने देगा, कभी इधर उधर करेगा, तो वो मेरे साथ साथ काम भी करता है। और उसके खिलौनों को भी वो एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। एंड ऑल्सो ये जो ब्लॉक आप लोग देख रहे हैं, ये ब्लॉक भी वो अरेंज कर पाता है। और उसकी स्पीच थेरेपी भी बहुत अच्छी हो गई है। मतलब वो दादा, बाबा then bye bye tata and also doggy कैसे बुलाते हैं, ये सब वो बोल पाता है। अगर आप लोग बोलोगे, कमेंट करोगे तो मैं डिटेल में ये वीडियो आप लोगों से को शेयर करूँगी उसकी स्पीच थेरेपी एंड एक्टिविटी। तो आज मैं उसका मॉर्निंग रूटीन शेयर कर रही हूँ, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा बहुत आप लोगों को स्पीच थेरेपी एंड ऑल्सो वो क्या खाता है ये पूरा आप लोगों से शेयर किया जाए। तो यहाँ पे आ, मेरे साथ साथ वो आ, मतलब जो भी मैं काम वगैरह करती हूँ मेरे पीछे पीछे घूमता है एंड इंडिविजुअली वॉकिंग कर लेता है और मैं थोड़ा बहुत दौड़ती हूँ, वो भी मेरे साथ थोड़ा बहुत हल्का फुल्का दौड़ लेता है। बस जंपिंग उसको अभी नहीं आई है, वो धीरे धीरे आ जाएगी। तो जो भी मैं खाना बनाती हूँ उसको उसको देसी घी में देने की ट्राई करती हूँ, देसी घी में ही बनाती हूँ। मैं घर का बनाया हुआ होममेड घी ही देती थी, पर अभी थोड़ा बहुत बाहर का जो अमूल का आता है वो देसी घी में लेती हूँ। एंड चीला बनाने के लिए रखा है, तो एकदम पतला पतला करके चीला बनाएंगे।
तो baby के तो अभी दांत आ गए, ऊपर के भी दांत आ गए, नीचे के भी दांत आ गए हैं, टोटल चार से पाँच दांत आ गए हैं।
सॉफ्ट सॉफ्ट।
वैसे भी वैसे भी डॉक्टर ने कहा था कि उनके गम्स इतने हो, अच्छे होते हैं, टाइट होते हैं कि वो आराम से चबा चबा कर खा सके। तो जो भी आप दे रहे हो वैसा ही खाना उसे दो, बस ज़्यादा नमक मिर्ची ये मत देना। एंड वही हम कोशिश करते हैं बहुत दिनों से, वो जब भी हम उसे खिलाते हैं मैं उसके साथ अपना प्लेट भी ले लेती हूँ ताकि वो मेरे साथ मुझको भी खाने में देखे एंड वो भी खाए। और डिनर में स्पेशली हम लोग तीन एक साथ बैठते हैं, बैठकर उसे भी खिलाते हैं और हम भी खाते हैं, तो इससे वो खाना भी सीखता है और मेरे साथ काम करना भी ऐसा सीख जाता है। तो आराम से आ, मुझे ब्रेकफास्ट वैरायटीज़ में बनाना होता है। दोपहर को मैं एकदम खिचड़ी देती हूँ, खिचड़ी में दाल चेंज कर देती हूँ, वेजिटेबल्स चेंज कर देती हूँ। कभी-कभी जो खाना हम बनाते हैं जैसे वेज वेज डे में हमारा एकदम सिंपल खाना बनता है वो भी उसे दे देते हैं। और ये आराम से वहाँ पे बैठ जाते हैं थोड़े बहुत खिलौने लेकर, या फिर कभी-कभी मैं बालकनी में लेकर जाती हूँ, बालकनी में बर्ड्स वगैरह मंकीज़ दिखा के वो खिला देती हूँ, या फिर उसको खिलौने के साथ ऐसे बैठ बैठा देती हूँ तब खिला देती हूँ थोड़ा बहुत, या फिर वो घूमी घूमी करता रहता है वैसे भी उसे खिला देती हूँ। तो मेरा खिलाने का टेक्निक ऐसा ही है। और जब लिक्विड होता है तब थोड़ा मुश्किल हो जाता है खिलाना, पर सॉलिड मैं ऐसे ही खिला देती हूँ। और फ्रूट्स भी, जो भी फ्रूट्स होता है वैसे ही हो जाता
চা চা দেবো চা আ
तो ऐसे ही खिलाते खिलाते उसके साथ बातें भी हो जाती हैं एंड उसके साथ थोड़ा बहुत मसाजिंग के टाइम या फिर नहाने के टाइम ऑल टाइम जो जितना भी रहती हूँ एकदम बातें भी करती हूँ ताकि उसकी स्पीच थेरेपी भी ठीक ठाक हो जाए एंड ऑल्सो उसे राइम्स मैं सुनाती हूँ, जो twinkle twinkle Baba and also Johnny Johnny, ये थोड़े बहुत राइम्स उसके साथ मैं गाती भी हूँ एंड उसे सुनाती भी हूँ तो ये भी थोड़े बहुत उसके, उसको याद आ गए हैं।
দাদা কই দাদা আ দাদা আ। আ টান টান করো টান করো। টান চালিয়ে দাও এটাই এ নাও।
वैसे वो अभी बहुत अच्छे से मम्मा, डैडा एंड दादा, By, Tata और आई, आम, पानी मतलब पानी को चाय बोलता है तो ऐसे वो बोल सकता है एंड उसे जो भी पानी खाने मतलब खाना खाते खाते जब भी पानी पीना होता है, वो हमें अपने इशारों से समझा भी सकता है।
চালিয়ে দাও। পাম পিজন I. পিজন কই বাবা? পিজন আজা। আবার আবার।
एंड जिधर जाना है, उधर के वो सिग्नल भी दे सकता है कि उधर जाना है या इधर जाना है तो ये सिग्निफाई भी कर सकता है। साढ़े ग्यारह से बारह बजे के बीच बीच मैं एकदम एक डेढ़ घंटा के डिफरेंस में उसे थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ खिलाती रहती हूँ, ज़्यादा फोर्स नहीं करती हूँ, जितना वो खाना चाहता है उतना ही खिलाती हूँ। एंड सीजनल फ्रूट जो भी मिलता है वो मैं उसको देने की कोशिश करती हूँ। जैसे वैरायटीज़ कभी एप्पल बॉयल हो गया, कभी बनाना हो गया, कभी ऑरेंज हो गया, ब्लैक ग्रेप्स हो गए, उसे सारे फ्रूट्स बहुत पसंद। मेरी खिचड़ी रेडी हो रही है दोपहर का लंच और इधर मैंने ऑरेंज जूस रेडी कर दिया है, उसको मैं सिपी कप में डाल के दूँगी। तो वहाँ पे वो घी में छौंक लगाते लगाते मैं उसे बाहर बालकनी में लेकर जाकर ये ऑरेंज जूस भी उसे दे दूँगी एंड वो वो इसे इंजॉय करेगा। तब तक मेरी खिचड़ी भी बन जाएगी। उसके बाद मैं उसे थोड़ा बहुत नीचे लेकर जाऊँगी। नीचे हमारा ग्राउंड है, जैसे मैंने आप लोगों को मेरा होम टूर दिया था, वहाँ पे आपको दिखाया था हमारे नीचे ग्राउंड है, बहुत सारे बच्चे आते हैं, उसके दोस्त भी बन गए हैं, तो दोस्तों के साथ वो थोड़ा बहुत बॉल वगैरह खिलौने के साथ खेल भी लेता है। मैं उसका बॉल लेकर नीचे जाती हूँ और तब तक यहाँ पे खिचड़ी मेरी बन के ठंडी भी हो जाती है। तो वो जूस जो उसने पिया है या फिर जो भी ब्रेकफास्ट वगैरह किया है वो सारा डाइजेस्ट भी हो जाएगा, आराम से उसे भूख भी लग जाएगी एंड खाने के बाद उसे थोड़ी बहुत नींद भी आ जाएगी, तो आराम से सो भी जाएगा। तो आज अनलकीली वहाँ पे बारिश हो रही है, तो इस टाइम पे धूप भी निकल रही है। I think ये बारिश ज़्यादा देर तक नहीं होगी, अगर होगी भी तो हमारे यहाँ पे बेसमेंट पे पार्किंग लॉट है, वो पार्किंग लॉट में भी गाड़ी वगैरह देखता है, टू व्हीलर फोर व्हीलर ये सब देखकर उसे बहुत मज़ा आता है। तो मैं वहीं पर उसे थोड़ा बहुत घुमा कर लेकर या फिर मैं खुद उसके साथ बॉल वगैरह उसके साथ खेलूँगी। मैं भी रूम में उसके साथ खेलती रहती हूँ, इससे मेरा भी एक्सरसाइज हो जाता है एंड baby को भी थोड़ा टायर्ड करना हो जाता है। तो बस मेरी खिचड़ी अभी चढ़ेगी। आज जैसे मैंने मूंग दाल की खिचड़ी बनाई है, कभी-कभी मैं छिलके वाली दाल, मसूर की दाल या फिर इसकी मस्ती चल रही है। मेरा पूरा घर उल्टा पुल्टा कर देता है। पूरे दिन में मुझे तीन चार बार उस घर को, ये देखिए बॉटल उसने फिनिश कर दिया है, बाहर लेकर मैंने उसे थोड़ा बहुत जूस पिलाया घुमा घुमा कर।
सो बस नमक हल्दी डालकर तीन व्हीसल दूँगी, बस मेरी खिचड़ी रेडी हो जाएगी। और उसके बाद उसका खिचड़ी रेडी करके पानी लेकर थोड़ा बहुत घूमी घूमी करके आके उसे वो टायर्ड भी हो जाएगा, उसे भूख भी लग जाएगी।
उसे खिला देंगे। खिलाने के बाद आधे एक घंटे के बाद फिर थोड़ा फ़ीड करवाऊँगी। ब्रेस्ट फ़ीड वो करता है, अभी भी सोने के टाइम ही करते हैं, रात को और दिन में बस सुला देंगे, दो तीन घंटा आराम से सो जाएगा, फिर शाम को उठकर मस्ती करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग में नए कुछ के साथ। इसके साथ साथ आपके कमेंट आने चाहिए और आपका प्यार बस बरसता जाए, ऐसा ही हमारा प्रे है। तो बाय बाय एवरीवन।